हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 Prediction में। तो दोस्तों देखो, आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं वुमेन्स asia cup का जो मुकाबला खेला जाने वाला है श्रीलंका वुमेन्स बनाम थाईलैंड वुमेन के बीच में। अब देखो, सभी लोगों को ये मालूम है कि आज का मैच श्रीलंका वुमेन्स की टीम ही विन करने वाली है, लेकिन देखो थाईलैंड वुमेन की तरफ से भी कुछ ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि आप लोगों को बहुत अच्छी रैंक दिलवा सकते हैं। तो वो कौन से खिलाड़ी रहने वाले हैं, रिसेंट फॉर्म दोनों टीमों का क्या है, दोनों प्लेयर्स का क्या है, वीडियो में A to Z सब कुछ डिस्कस किया जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो बताता चलूँ आप लोगों को, 7 बजे शाम को ये मुकाबला अपने मतलब 12 मैच नंबर 12 अपने भारत टाइम अनुसार शाम 7 बजे देखने को मिल जाएगा। बाकी बात करते हैं सबसे पहले श्रीलंका वुमेन्स की क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग 11 हो सकती है विथ रिसेंट फॉर्म। तो देखो, ये लोग बांग्लादेश से जीत के आ रहे हैं और उसके बाद मलेशिया से जीत के आ रहे हैं, तो ये मैच जीतेंगे तो क्वालिफाई कर जाएंगे। वैसे देखो, प्रमुख यहाँ पे मतलब जीतने ही के लिए आई है श्रीलंका वुमेन, सिर्फ पार्टिसिपेट करने नहीं आई है, फेवरेट मानी जा रही है, जैसे इंडिया की टीम हो गई है वैसे श्रीलंका की टीम है। तो अब इनके तरफ से विष्णमी गुनारत्ने के साथ चमारा अट्टापट्टू ओपन करते हुए दिख जाएंगे। भाई गुनारत्ने पिछले मैच में कुछ खासा नहीं की थी, महज 1 रन बना पाई थी। उससे पहले इन्होंने 151 रनों का परफॉर्मेंस दिया है। अट्टापट्टू भाई मतलब क्या बताऊँ, 119 रनों की लाजवाब इन्होंने पारी खेली थी मलेशिया वुमेन्स के अगेंस्ट। पिछले मैच में बॉलिंग नहीं की थी, इस चीज़ का ध्यान रहे, लेकिन बॉलिंग करती हैं, करके दे सकती हैं। हर्षिता माधवी 33-26 पिछले 2 मैच में इनका स्कोर है। अनुष्का संजीवनी पिछले मैच में 31 रनों की पारी ये खेल के आ रही हैं। कविशा दिलहरी की बात करते हैं, 2 विकेट इन्होंने निकाला। नीलाक्षी डिसिल्वा दोनों मैच में इनकी बैटिंग आई नहीं है। सचिनी निशांका की बात करते हैं तो 4 ओवर की बॉलिंग में 1 विकेट इनको मिला। आमा कंचना 3 ओवर की बॉलिंग में 1 विकेट निकाल पाई। काव्या कमेंडी 3 ओवर के बॉलिंग में 2 विकेट इन्होंने निकाला। बाकी शहानी गिमनी की बात करते हैं तो 4 ओवर की बॉलिंग में लड़की ने 3 विकेट निकाला। इनोशी परियदेशनी की बात करते हैं तो 2 ओवर की बॉलिंग में 1 विकेट इन्होंने निकाला। आप यहाँ से चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, नीचे जो खिलाड़ी बेंच पे हैं आप उनका नाम देख सकते हो। स्क्वाड की डिटेलिंग है। देखो, वैसे श्रीलंका वुमेन की तरफ से जनरली और मोस्टली जितने खिलाड़ी हैं वो इंपॉर्टेंट ही हैं, लेकिन सिचुएशन डिपेंड करेगा कि श्रीलंका वुमेन फर्स्ट बैट करती है या बॉल करती है। तो आप चाहो तो यहाँ से देखना चाहो देख सकते हो। चलो बात करते हैं दूसरी जो कि थाईलैंड वुमेन की टीम रहने वाली है। तो यहाँ पे देखिएगा, एक मैच ये लोग जीत के आ रहे हैं मलेशिया वुमेन से ही और एक मैच बांग्लादेश वुमेन से ये लोग हार के आ रहे हैं। और आज भी चांसेज हैं, 95% चांसेज है कि हार जाएं, लेकिन 5% जो कहीं ना कहीं चांसेस बन रहे हैं कि जीत भी सकते हैं। तो वैसे अंडररेटेड नहीं, मतलब किसी को कमज़ोर नहीं समझना चाहिए, ये भी मतलब जीतने ही आए हैं। तो इनके तरफ से अगर बात किया जाए तो नताया बूचतम के साथ आप लोगों को और सुवन चोरंथनी, जो भी नाम हो आप देख लेना, नाम बहुत टफ टफ है। बूंजतम पिछले मैच में 3 ओवर की बॉलिंग की थी, खैर विकेट नहीं निकाल पाई थी, लेकिन एज अ बैटर 40 का स्कोर इन्होंने किया था। बाकी 6 रन जो भी नाम इनका सुवन ने किया था, मैं आधा ही नाम बोल रहा हूँ भाई, नाम बहुत खतरनाक है, ठीक है। इनके विकेट कीपर खिलाड़ी 40 और 0 पिछले 2 मैच में इनका परफॉर्मेंस है। माया की बात करते हैं, 1 ओवर की बॉलिंग की थी, 1 विकेट इनको मिला था, बाकी 3 रन एज अ बैटिंग से ये कर पाई थी। उसके बाद चनीडा सुतरुंग की बात करते हैं तो 3 ओवर के बॉलिंग में कोई विकेट मिला नहीं था, 8 का स्कोर किए थे। सुआनु केटू की बात करते हैं तो 14-3 पिछले 2 मैच में इनका परफॉर्मेंस है। सुलिपोर लोमनी की बात करते हैं तो 1 ओवर की बॉलिंग में कोई विकेट मिला नहीं था, बैटिंग से 17 का स्कोर किए थे। रोशन कनूज 13-13 पिछले दोनों मैच में not out करके आ रही है। बैटिंग क्रम देख सकते हो काफ़ी नीचे है, लेकिन बैटिंग आ जाएगी क्योंकि आज ये ऑल आउट होने वाली है टीम, जहां तक मेरा मानना है। बाकी तिपिचिता पतवोंग की बात करते हैं, पिछले मैच में 1 विकेट इनको मिला। चतुरुंग घटना एक ओवर की बॉलिंग में कोई विकेट नहीं निकाली थी। ओनिचा काम चोमचू 4 ओवर की बॉलिंग में कोई विकेट मिला नहीं था। तो नाम देख लेना एक बार, ठीक है, अच्छे से आप लोग नाम मिला लेना। ऐसा करो कि स्क्रीनशॉट ले लो, ज़्यादा बेहतर रहेगा। स्क्वाड की डिटेलिंग है इनके तरफ से, देखो सिचुएशन वाइज खिलाड़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, जैसे नाया बोचतम ये इंपॉर्टेंट रहेंगे, चनीदा सुतरुंग इंपॉर्टेंट रहेंगे। बाकी देखो सिचुएशन डिपेंड करेगा। फिर यहाँ पे इनकी जो बॉलर है पुतवोंग, ये भी मतलब इंपॉर्टेंट हो सकती हैं, ठीक है। हेड टू हेड में देखो 4 मैच खेले गए हैं, 3 मैच श्रीलंका वुमेन ने विन किया है, 1 मैच थाईलैंड वुमेन ने भी विन किया है। तो थाईलैंड वुमेन अगर यहाँ asia cup में जीत जाएगी तो बहुत बड़ा उलटफेर हो सकता है। तो इसी वजह से कह रहा हूँ कि कहीं 5% ही जो चांस है जीतने का, वही 5% इनफ होता है। कई बार 1% इनफ होता है। जो लोग IPL 2024 को फॉलो किए होंगे, 1% चांस था RCB का क्वालिफाई करने का, वो लोग क्वालिफाई किए थे। तो यहाँ पे 5% चांस है, ठीक है। तो कभी मतलब इनफ मतलब कम नहीं समझना चाहिए, जो है भाई बेहतर होता है, इनफ है उतना तो इतने में खुश रही है। हेड टू हेड मतलब रिसेंट स्क्वाड के बेस पे टॉप परफॉर्मर खिलाड़ी श्रीलंका वुमेन 122 बनाती है, थाईलैंड वुमेन 55 बना के ऑल आउट हो जाती है। हसेनी परेरा के 29 रन थे, नीलाक्षी डिसिल्वा के 29 रन थे। इसी मैच में प्रियदर्शनी ने 3 विकेट निकाला था, प्रबोधनी के 2 विकेट थे, दिलहरी के 1 विकेट थे, अचनी कुला सूर्या के 1 विकेट थे, चमारा अट्टापट्टू के 1 विकेट थे, नानापत कोचरौनकी के 18 रन थे, चनीडा सुतरुंग के 1 विकेट थे, सुलिपोन लोमी के 1 विकेट थे और नीचा कामपोचू के 1 विकेट थे, ठीक है। एक और मैच देखते हैं, थाईलैंड वुमेन 78 बनाती है 7 विकेट के नुकसान पे और 2 ही विकेट खो के 22 सितंबर 2023 को ये मैच श्रीलंका वुमेन विन कर जाती है। अगेन देखो सुतरुंग का नाम आ रहा है और पुचवोंग का भी नाम आ रहा है, अनुष्का संजीवनी 32 के साथ नेम इनका आ रहा है, चमारे अट्टापट्टू 27 रन 1 विकेट, परवाधेशनी भाई 4 विकेट। ऊपर में भी है क्या परवाधेशनी का नाम? और हाँ देखो 3 विकेट यहाँ पे, 4 विकेट यहाँ पे, बाकी सुदिंगा कुमारी दिलहरी को 1-1 विकेट मिला था। इससे पहले के भी कुछ मैचेज हैं यहाँ पे, आप लोग चाहो तो देख सकते हो। और बाकी हम लोग जब टीम डिस्कस किया जाएगा तो मैं वहाँ पे बता दूंगा। आप ये चीज़ चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। वैसे देखो फेवरेट तो श्रीलंका वुमेन रहने वाली है, तो कॉम्बिनेशन हम लोगों को इन्हीं के फेवर में ट्राई करना है। पिच रिपोर्ट ग्राउंड रिकॉर्ड की बात करते हैं तो रणगिरी डम्बुला के ग्राउंड पे ये मुकाबला होता हुआ दिख जाएगा।
अब देखो पिच रिपोर्ट ना ऐसे आप लोग समझो, डिपेंड करेगा कि कौन सी टीम फर्स्ट इनिंग में बैट कर रही है। अगर श्रीलंका वुमेन फर्स्ट इनिंग में बैट करे तो मैं 170 180 मान के चल रहा हूँ। वहीं अगर थाईलैंड वुमेन की टीम फर्स्ट इनिंग में बैट करे तो मुझको लगता नहीं ये 100 110 120 से ज़्यादा बनाती हुई दिखेगी। तो ये डिपेंड इस पे करेगा कि कौन सी टीम फर्स्ट बैट कर रही है। पिछले 14 वुमेंस के T20 match इस ग्राउंड पे 7 मैच को फर्स्ट बैट करने वाली टीम ने 6 मैच चेजिंग साइड ने विन किया है। लेकिन फिर अगेन इस चीज़ को मैं रिपीट कर रहा हूँ, ये भी मैटर नहीं करेगा, श्रीलंका वुमेन चाहे किसी भी इनिंग में बैटिंग करे बॉलिंग करे, मजबूत वही रहने वाली है। अब देखो बात करते हैं इस ग्राउंड पे श्रीलंका वुमेन का होम ग्राउंड है, सबसे बड़ा एडवांटेज भाई 5 मैच खेल के 3 मैच जीती है। थाईलैंड वुमेन भी 2 मैच खेली है, 1 मैच जीती है। वेन्यू पे कुछ रिसेंट के मैच यहाँ पे देखो इंडिया की टीम 178 बनाती है, नेपाल 96 रन ही बना पाती है, 8 विकेट स्पिन बॉलर को। देखो मैं पहले से बता रहा हूँ, मैच नंबर 1 से ही मैं बता रहा हूँ, जब से asia cup के मैचेस खेले जा रहे हैं, जो स्पिन बॉलर होते हैं ना भाई, बहुत मतलब उनको यहाँ पे एडवांटेज मिलता है। तो स्पिन बॉलर को ही आप लोगों को ज़्यादातर मतलब टीम में सिलेक्ट करके चलना है। बाकी देखो वही स्कोरिंग पैटर्न जो मैंने बताया, ये रिसेंट के कुछ मैच हैं, आप देखना चाहो देख लो, लेकिन बात वही है कि श्रीलंका वुमेन खेलेगी तो अच्छा स्कोर बनेगा, थाईलैंड वुमेन खेलेगी तो फिर लो स्कोर बनने वाला है, ठीक है। बाकी चलो देखते हैं आज के मैच के लिए हमारी क्या कुछ फैंटेसी टीम बनकर रेडी हो रही है। तो दोस्तों देखो बात करते हैं विकेट कीपर ऑप्शन से, उससे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग वीडियो को फुल वॉच जरूर करके आइएगा, तभी जो चीज़ें मैं आपको बताऊँगा समझाऊंगा आप लोग अच्छे से रिलेट कर पाओगे, समझ पाओगे। बाकी देखो telegram के चैनल पर नहीं हो तो आप लोग आ सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक देखने को मिल जाएगा, बिल्कुल फ्री यहाँ पे ज्वाइन करना, क्योंकि टॉस के बाद की जो भी अपडेट है मैं आफ्टर टॉस यहाँ पे आप लोगों को दे देता हूँ, तो यहाँ पे ज़रूर रहिएगा फाइनल टीम के लिए। अब देखो पहले देखो इस प्रकार आप टीम का कॉम्बिनेशन बना लो अपना। देखो यहाँ पे श्रीलंका वुमेन को फेवरेट मानते हुए श्रीलंका वुमेन के जितने खिलाड़ी हैं जो कि आप लोगों को लगता है, मतलब मैंने वीडियो में दिखाया, जो भी अपने ओवर कंप्लीट करेंगे उनको पहले आप अपनी टीम में ट्राई कर लो। तो यहाँ पे फिर से एक बार मैं वीडियो पे रिपीट आना चाहूँगा। अब यहाँ से मैं एक बार श्रीलंका वुमेन पे स्विच करता हूँ, तो देखो यहाँ पे से आप अपनी टीम में दिलहरी को ले लीजिए, अट्टापट्टू को ले लीजिए, अट्टापट्टू हो गई, दिलहरी हो गई, निशांका को ले लीजिए, आमा कंचना हो जाएंगी, कवा कवेंडी हो जाएंगे, गिमनी हो जाएंगी, इनोशी प्रियदर्शनी हो जाएंगे। तो ये 7 खिलाड़ी तो पहले आप अपनी टीम में 100% ट्राई कर लो। 6 खिलाड़ी हम लोगों ने ले लिया, आमा कंचना भी बॉलिंग की थी ना, आमा कंचना चलो 3 ओवर की बॉलिंग की थी, 1 विकेट मिला था। इन 7 खिलाड़ियों को तो किसी कीमत पे आपको छोड़ना नहीं है, कब कौन विकेट निकाल ले ये प्रिडिक्ट करना काफ़ी मुश्किल है। तो अगर बॉलिंग अगर 2 ओवर भी कोई बॉलर कर रही है श्रीलंका वुमेन्स के, तो उसको अपने टीम में ले ही के चलना है। अब देखो अब जो 4 स्लॉट यहाँ पे बचता है ना, तो यहाँ पे राजपक्सा को ले लीजिए, और श्रीलंका वुमेन अगर फर्स्ट बैट करे तो आप माधवी के साथ जा सकते हो, ठीक है। चलो सेकंड बैट में भी माधवी को ले लेना, कम से कम अगर मान लो थाईलैंड वुमेन 110 120 भी बनाती है तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि कम से कम 1 विकेट खोने वाली है यहाँ पे चेजिंग करते हुए श्रीलंका वुमेन, और फर्स्ट बैट करेगी तब तो लेना ही है, इनको ज़्यादा सोचना नहीं है। तो ये जो 9 खिलाड़ी हैं, ये आप लोगों की टीम में होने चाहिए। अब बाकी के जो 2 खिलाड़ी बच रहे हैं बूचतम इंपॉर्टेंट रहेंगे, आप अपनी टीम में इनको लीजिए। बाकी विकेट कीपर में देखो संजीवनी का विकल्प है जो कि 4 नंबर पे बैटिंग करने वाली हैं। अब संजीवनी की अगर हो सके तो चेजिंग में बैटिंग ना आए, ठीक है। हाँ, कैचिंग स्टंपिंग की पॉइंट दे देती हैं तो वो बात की बात है, लेकिन एज पर लॉजिक चांसेस कम है कि चेजिंग में अगर 100 110 बने तो इनकी बैटिंग आए। अभी आप कल वाले मैच में देखे होंगे जो यूएई और पाक वुमेन का था, पाक वुमेन ने I think 10 या 9 विकेट से मैच जीता था, ठीक है। तो ऐसे में अगर ऐसा कुछ होता है तो शायद इनकी बैटिंग ना आए, तो जो इनकी विकेट कीपर है थाईलैंड की, आप चाहो तो उनको ले सकते हो, या फिर कहीं ना कहीं से अगर आपको लगता है नहीं थाईलैंड के बॉलर्स और विकेट लेंगे तो फिर आपके पास यहाँ सुतरुंग का विकल्प है, आप इनके साथ जा सकते हो। टी पुतवोंग का विकल्प है, आप इनके साथ भी जा सकते हो। यहाँ पे एक और खिलाड़ी है ओ कामपोचू, ये भी एक बेहतरीन खिलाड़ी हो सकती हैं। तो इन 3-4 खिलाड़ियों को आप लोग ज़रा फोकस करना, ग्रैंड लीग में रोटेशन करना। बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन। देखो कैप्टन तो अट्टा पट्टू को ही बना के चलिए, सबसे सेफ में है। वीसी मैं दिलहरी के साथ जा रहा हूँ। बाकी श्रीलंका के बॉलर्स को दे सकते हो, स्पिनर पे ही ज़्यादा फोकस करना जो स्पिन बॉलिंग करते हैं, ठीक है। तो फिलहाल कुछ इस प्रकार की टीम बन के रेडी हो रही है, जहाँ पे Athapaththu captain, Dilhari vice captain है, और जो भी टीम में अपडेट होगा चेंज होगा वो टॉस के टाइम आप लोगों को मालूम चल जाएगा। तो ठीक है, उम्मीद है वीडियो आप लोगों ने समझा, एंजॉय किया, आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल पे जो लोग नए होंगे सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर देंगे। आगे मिलते हैं और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।